अस्सलाम वालेकुम। आज हम यूनिट नंबर वन के Physical Quantity and Measurement के Short questions करेंगे। इसका पहला शॉर्ट क्वेश्चन आंसर बनता है एंड्रोमेडा। देखिए मैं आपको निशान लगा के दिखाती हूँ, पहले पेज पे ही है फॉर योर इन्फॉर्मेशन में। इसका एक क्वेश्चन बन सकता है, what do you know about या बाय एंड्रोमेडा। उसके बाद आप पेज नंबर फोर पे आ जाएं, वहाँ कुछ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर बनता है what are Physical Quantities, तो उसका निशान लगेगा जहाँ से मैं लगा रही हूँ वहाँ तक। और ये जो दूसरा मैं निशान लगा रही हूँ ये Physical Quantities की एग्जाम्पल बनेगी। बाद पेज नंबर फाइव पे हैं, पेज नंबर फाइव पे थ्री शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं। पहला शॉर्ट क्वेश्चन बनेगा base quantity, what are base quantity, इसकी डेफिनेशन लिखी जाएगी। और उसके बाद डिराइव्ड क्वांटिटीज़, तो डिराइव्ड क्वांटिटीज़ की साइड पे बॉक्स है वो डेफिनेशन होगी। ये जो मैं ऊपर निशान लगा रही हूँ ये बेस क्वांटिटीज़ की एग्जांपल है और जो नीचे लगा रही हूँ ये डिराइव्ड क्वांटिटीज़ की एग्जांपल है। ये बेस यूनिट की डेफिनेशन है, इसकी एग्जांपल आगे बॉक्स जो बना हुआ है वो इसकी एग्जांपल होगी, जो ऊपर ब्लॉक ब्लू बॉक्स है। ये अब डिराइव्ड यूनिट्स हैं, ये जहाँ तक मैं निशान लगा रही हूँ इसकी डेफिनेशन होगी और उसके आगे जो है वो इसकी एग्जांपल है। उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएँ, यहाँ प्रीफिक्सेस दिए हुए हैं, प्रीफिक्सेस को हाईलाइट कर लें। ये अक्सर शॉर्ट क्वेश्चन आता है what are prefixes, और ये आगे उसकी एग्जांपल है। जब तक आप शॉर्ट क्वेश्चन के साथ उसकी एग्जांपल नहीं देंगे तब तक आपको टू नंबर्स पूरे नहीं मिलेंगे। उसके बाद ये आ जाता है scientific notation, define scientific notation या व्हाट इज़ साइंटिफिक नोटेशन, तो इसकी एग्जांपल लिखनी है और उसके साथ एग्जांपल आपने मस्ट लिखनी है, तभी आपको जाके टू नंबर्स मिलेंगे। फिर आ जाता है व्हाट इज़ मीटर रूल, तो आपने मीटर रूल की डेफिनेशन लिखनी है या मीटर रूल का ये जो पैराग्राफ है आपने फुल रीड करना है। उसके बाद काफ़ी ईजी है। ये लास्ट टू लाइन्स जो हैं वो ये मीटर रूल की लीस्ट काउंट है, तो अक्सर आ जाता है एम सी क्यूज़ वगैरह में भी कि what is the least count of metre rule. उसके बाद आ जाता है मेजरिंग टेप, ये मेजरिंग। उसके बाद पेज नंबर थर्टीन पे आएंगे तो स्क्रू गेज की लास्ट में लीस्ट काउंट लिखा हुआ है, तो ये अक्सर पूछा जा सकता है what is the least count of screw gauge, या एम सी क्यू में आ सकता है। उसके बाद आता है लीवर बैलेंस, तो ये भी शॉर्ट क्वेश्चन अक्सर आता है व्हाट इज़ लीवर बैलेंस। मैंने chapter 1 के जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन बताए हैं एक्स्ट्रा वो आपने लाजमी याद करने हैं, इसमें से कोई भी आपका पेपर में आ सकता है। फिर आ जाता है फिजिकल बैलेंस, तो अगर आपसे हो सके तो आप फिजिकल बैलेंस या लीवर बैलेंस की डायग्राम की भी ज़रूर प्रैक्टिस करें, इसके भी आपको अच्छे नंबर मिल सकते हैं। फिर आ जाता है इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस, इसकी ना वेरियस रेंजेस दी हुई होंगी, वो आप अच्छी तरह से पढ़ लें, वो भी अक्सर एम सी क्यूज़ या शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकती हैं।
फिर है what is stop watch, तो ये जो पहला निशान मैं लगाऊंगी ये होगा स्टॉप वॉच की डेफिनेशन। और उसके बाद ये हैं टाइप्स ऑफ स्टॉप वॉचेस। एक मैकेनिकल स्टॉप वॉच होती है और एक डिजिटल स्टॉप वॉच होती है। दोनों की लीस्ट काउंट भी इसी में दी हुई है। आपने केयरफुली रीड करना है, इसमें से एमसीक्यू भी बन सकता है। अब ये समरी में आ जाए, समरी को आपने लाजमी रीड करना होता है। इसका फर्स्ट क्वेश्चन मैंने कहा what is physics, तो आपने Physics लिखना था, उसकी ब्रांचेज भी आप लिख दें तो अच्छा होगा, ब्रांचेस के नाम। उसके बाद ये आता है Physical quantity, तो आपने पहले भी की थी, अगर आपको ये वाली ईजी लगती है तो आप ये वाली कर सकते हैं। इसके बाद आता है बेस क्वांटिटीज़, तो बेस क्वांटिटीज़ की वहाँ भी थी और यहाँ भी है, दोनों में से जो आपको इजी लगे आप वो कर सकते हैं। ये है ड्राइव क्वांटिटीज़, यहाँ पे इसकी एग्जांपल भी दी हुई है साथ ही, तो अगर आप यहाँ से करना चाहें तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। उसके बाद ये एक अहम क्वेश्चन आता है, what is international system of units या एसआई यूनिट, तो वो ये डेफिनेशन है। उसके बाद आता है प्रीफिक्सेस की डेफिनेशन। इसमें मैंने आपको वहाँ भी निशान लगा के दे दिया और यहाँ भी निशान लगा दिया, आपको जहाँ इजी लगे आप वहाँ से याद कर सकते हैं। वैसे समरी आप हर चैप्टर की ज़रूर पढ़ा करें, उसमें भी कुछ मेन पॉइंट्स होते हैं जो कि आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। उसके बाद आ जाता है वर्नियर कैलिपर। अक्सर आ जाता है what is vernier caliper, तो उसमें वो पूरा नोट नहीं लिखना, ये छोटी सी डेफिनेशन है समरी में, ये आपने वो याद करके तो वहाँ लिख देनी है। उसके बाद स्क्रू गेज है, तो स्क्रू गेज की डेफिनेशन याद करके वहाँ लिखनी है। वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज की डेफिनेशन के साथ आपने लीस्ट काउंट भी इनकी ज़रूर लिखनी है, इससे आपको बेनिफिट रहेगा। चेकर जो होगा वो आपको टू नंबर इजीली आराम से दे देगा। उसके बाद आ जाता है स्टॉप वॉच की डेफिनेशन। ये मेजरिंग सिलेंडर की भी आप यहाँ से डेफिनेशन कर लें, वहाँ पे नहीं है। आप यहाँ से मेजरिंग सिलेंडर की और सिग्निफिकेंट फिगर्स, इन दोनों की डेफिनेशन भी याद कर लें तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। अगर आप दूसरे चैप्टर्स के भी Short questions चाहते हैं तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए।